नमस्कार स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है BYJU'S exam prep IAS Hindi के यूट्यूब चैनल पर। आज की जो बड़ी खबर है, आज हम लोग चर्चा करेंगे जलियांवाला बाग हत्याकांड पर। ठीक है, अब देखिए ये चर्चा में क्यों है, आपको पता ही है आज कौन सी तारीख है। आज है 13 अप्रैल और 13 अप्रैल को ही जलियांवाला बाग हत्याकांड जो है उसको अंजाम दिया गया था। तो आज की डेट में 2022 में हम लोग इसकी 103वीं वर्षगांठ मना रहे हैं। ठीक है, किस तरीके से जो ब्रिटिश सरकार थी, ब्रिटिश हुकूमत थी, उसने अपनी सत्ता का दुरुपयोग करते हुए, अपनी शक्तियों का दुरुपयोग करते हुए जो निहत्थे भारतीय थे, चाहे वो बड़ा हो, बुजुर्ग हो, महिला, पुरुष, बच्चे, सब पे गोलियां चलवाई थी। तो ये भारत के इतिहास में एक बहुत ही ज्यादा काला दिन कहा जाता है। ठीक है, तो आज हम लोग इसके बारे में थोड़ा इसकी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि के बारे में चर्चा करेंगे जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। अब देखिए, इसमें इसको जानने से पहले थोड़ा सा हम लोग इसकी पृष्ठभूमि के बारे में जान लेते हैं। बहुत सिंपल शब्दों में आपको चीजें बताऊंगा और बहुत ही सहज भाव से इसको सुनिएगा। जलियांवाला बाग हत्याकांड जो है ये पूरा आपके समझ में आ जाएगा। देखिए, कहानी की शुरुआत होती है, हमको पता है कि भाई जो पंजाब का एरिया है, ठीक है, पंजाब हो गया या बंगाल हो गया, तो ये दोनों जो राज्य थे भारत के, ये भारत में क्या है, इनको बोला जाता था कि ये क्रांतिकारी जो गतिविधियां होती हैं ना, उनके क्या है, उनके केंद्र रहते हैं। ठीक है, तो पंजाब और बंगाल दोनों को क्रांतिकारी गतिविधियों का केंद्र है। आपने जब आधुनिक भारत के इतिहास में पढ़ा भी होगा कि कई सारे आपको यहां पर आंदोलन देखने को मिलेंगे, कई सारे क्रांतिकारी संगठनों का उद्भव देखने को मिलेगा और कई जो हमारे क्रांतिकारी रहे हैं वो इन्हीं दो क्षेत्रों से संबंधित रहे हैं, जो मुख्य मुख्य हमारे क्रांतिकारी रहे हैं। ठीक है, तो पंजाब के एरिया में क्या है कि ब्रिटिश को पता है अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई, अचानक से एकदम से भारतीयों का जो गुस्सा था वो फूट पड़ा। ब्रिटिश नहीं चाहते थे कि दोबारा कभी ऐसी कोई चीज हो जो उनको पता ना हो कि भाई जो भारत, भारत की जनता है वो अंदर ही अंदर अपने अंदर कोई विद्रोह की भावना पाल रही है और फिर से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समतुल्य कोई एक ऐसा आंदोलन वो कर दे जो उनको उनसे कंट्रोल करना अब हो जाए मुश्किल। तो वो सबसे ज्यादा चिंता थी उसको क्रांतिकारी गतिविधियों की। तो वो चाहते थे कि उनके पास कोई एक ऐसी शक्ति आ जाए, एक ऐसा लॉ बना दिया जाए, कानून आ जाए, जिससे कि जब भी उन्हें कोई संदेह मात्र हो, केवल ऐसा नहीं है कि गतिविधि वहां पर हो गई उसके बाद वो लोग एक्शन लेंगे, नहीं, उनको केवल संदेह हो गया कि भाई ये जो फलाना व्यक्ति है, ये फलाना व्यक्ति जो है वो ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध कोई षड्यंत्र कर रहा है, कोई चाल चल रहा है, तो ये कल को कुछ कर सकता है, तो इसको काम करने से पहले ही क्या करो, गिरफ्तार कर लो। परंतु उस दौरान उनके पास ऐसी कोई सुविधा थी नहीं, ऐसा कोई लॉ था नहीं। तो भाई उस समय के जो गवर्नर जनरल थे चेम्सफोर्ड, इन्होंने क्या बोला, इन्होंने बोला कि भाई इनके पास एक बेंच थी, जैसे हम लोग क्या न्याय सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में बेंच होती है ना, तो ऐसे ही उस टाइम की एक बेंच थी, न्यायपीठ थी, उसको बोलते हैं किंग्स बेंच। ठीक है, तो किंग्स बेंच के जो न्यायाधीश थे वो थे कौन, सिडनी रोलेट। तो चेम्सफोर्ड ने इनको बोला कि भाई सिडनी रोलेट साहब, आप एक ऐसा कानून हमारे लिए बनाइए जो हमारे लिए एकदम ब्रह्मास्त्र का काम करे, हम जिसको चाहें जब चाहें उठाएं अरेस्ट कर लें, और कितने भी समय के लिए हमें कोई भी जवाब नहीं देना है, ना हमें कोई अपील उसकी सुननी है, ठीक है। तो अब सिडनी रोलेट साहब ने इनकी रिक्वेस्ट को बहुत अच्छे से सुना और फिर उस पर अध्ययन करने के बाद अपनी एक सिफारिश दी, ठीक है। उसी सिफारिश को हम लोग क्या जानते हैं, उसी सिफारिश का नाम जो था वो था अराजक और क्रांतिकारी अपराध अधिनियम, अराजक और क्रांतिकारी अपराध अधिनियम 1919, जिसे हम लोग जो जिस जो नाम फेमस हुआ है वो क्या है, रॉलेट एक्ट, या इसको हम लोग काला कानून के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। अब देखिए इसमें इन्होंने क्या प्रावधान दे दिया, कौन सा ब्रह्मास्त्र ब्रिटिश सरकार मांग रहे थे जो सिडनी रोलेट साहब ने इनको दे दिया। इसके अनुसार, इस कानून के अनुसार जो ब्रिटिश सरकार थी वो किसी भी व्यक्ति को जब तक चाहे और जब भी चाहे बिना मुकदमा चलाए जेल में बंद रख सकती है। यानी कि इसको बोला गया कि भाई बिना वकील आप कोई वकील नहीं कर सकते, प्लस बिना अपील आप कोई अपील नहीं कर सकते न्यायाधीश में, न्यायालय में जाके, प्लस आपकी दलील तो सुनी नहीं जाएगी और ना ही हम कोई आपको कारण बताएंगे। तो बिना वकील, बिना अपील और बिना दलील, इनका ये कानून कहा गया, इस नाम से भी इस कानून को बुलाया गया। तो ब्रिटिश सरकार जब चाहेगी तब किसी भी व्यक्ति को किसी भी समय, कितने भी समय के लिए अरेस्ट कर लेगी, ठीक है। अब देखिए पंजाब का मैंने आपको बताया कि उस समय का जो भारत है, हमको पता है कि आपने भी पढ़ा होगा कि ब्रिटिश जब इंडिया में आएंगे, भारत में, उसके बाद से इन्होंने अपनी नीतियां बनाना स्टार्ट कराए। तो नीतियों के कारण चाहे इनकी आर्थिक नीतियां हो, सामाजिक नीतियां हो, इन्होंने किसी धर्म में हस्तक्षेप करने की कोशिश करी है, तो हर वर्ग ने इनका विरोध करा है। तो उसी दौरान क्या है कि पंजाब में भी ऐसा ही जनता में इनके प्रति रोष है। क्यों? इनकी नीतियों को लेकर, ठीक है, इनकी आर्थिक नीतियों को लेकर पंजाब का किसान परेशान है, पंजाब के जो गरीब व्यक्ति वो परेशान है। प्लस जो प्रथम विश्व युद्ध हुआ उस दौरान, तो उसमें क्या करा गया, सेना में जो भर्ती करी गई, तो सेना में जबरन भर्ती करी जा रही है। अब ब्रिटिश सरकार पंजाब के जो युवक लोग हैं उनको बिना पूछे, उनको पूछी नहीं रही कि आपको सेना में जाना है कि नहीं जाना है, बिना पूछे सेना में भर्ती कर रही है, ठीक है। दूसरा कि अब उन्होंने ये क्या दे दिया, रॉलेट कानून दे दिया, ठीक है, रॉलेट भी आ गया। तो अब तीनों चीजें, और रॉलेट ने क्या करा, इस पूरी आग में घी का काम कर दिया। पहले से ही वहां की जनता इन नीतियों से परेशान है, जबरन भर्ती से परेशान है, और ऊपर से क्या आ गया, रॉलेट एक्ट। और रॉलेट एक्ट से अब ये जिसको भी चाह रहे हैं उस व्यक्ति को अरेस्ट कर ले रहे हैं ब्रिटिश सरकार। तो जब ये तीनों चीजें आ जाएंगी ना, अब वहां की जनता बोलेगी कि भाई अब बहुत हुआ, अब हमें एक साथ एक एकता में आकर कुछ ब्रिटिश सरकार के अगेंस्ट में करना है। तो भाई ये डिसाइड हुआ कि 13 अप्रैल का एक दिन आएगा और उस दिन क्या है, बड़ा ही पवित्र, सिखों में बड़ा पवित्र त्योहार है, बैसाखी का पर्व होगा, बैसाखी का दिन होगा, ठीक है। इस दिन 13 अप्रैल को अमृतसर में जो जलियांवाला बाग का पार्क है उसमें सारे जो पंजाब के निवासी हैं वो आके एक साथ सत्याग्रह करेंगे। सत्याग्रह का मतलब था कि शांति से हड़ताल करेंगे, यहां पर कोई संघर्ष नहीं होना था, ना ही यहां पर कोई हिंसात्मक कार्रवाई होनी थी। अब देखिए, चाहे कुछ भी हो, चाहे आप कोई सिंपल हड़ताल कर रहे हैं या फिर हिंसात्मक कार्रवाई तो अब भूल ही जाइए रॉलेट एक्ट आने के बाद। ब्रिटिश सरकार नहीं चाहती थी कि ये लोग शांति से भी एक जगह बैठ के इकट्ठा हो, ठीक है, तो उसको ये भी इनका विरोध जो था वो पसंद नहीं। दूसरा, ब्रिटिश सरकार ने एक और गलती यहां पर यह कर दी कि भाई उस दिन अमृतसर में जो एक होता ना कि स्थानीय नेता होते हैं, जनता का जुड़ाव उनके साथ बहुत अधिक होता है। अब देखिए जैसे मुख्य नेता जो होंगे तो कभी-कभी लोकल के जो राज्यों की जनता है वो उस बड़े नेता तक नहीं पहुंच पाती है, तो वो अपनी जो प्रॉब्लम्स हैं, अपनी जो परेशानियां हैं वो किसको बताएगी, वो स्थानीय नेताओं को बताएगी। तो स्थानीय नेताओं से जनता का जुड़ाव जो होता है वो बहुत ज्यादा होता है। तो यहां पर दो स्थानीय नेता, एक तो सैफुद्दीन किचलू और एक डॉक्टर सत्यपाल, इनको ब्रिटिश सरकार ने तुरंत अरेस्ट कर लिया और रॉलेट एक्ट के अंडर में। क्यों अरेस्ट कर लिया? क्योंकि ब्रिटिश सरकार को पता था कि ये लोग जो हड़ताल कर रहे हैं उस हड़ताल में ये दोनों प्रमुख नेता जो हैं ये जाएंगे। और यहां तक तो डॉक्टर सत्यपाल ने गांधी जी को भी आमंत्रित कर दिया था इस सत्याग्रह के लिए कि आप यहां पर आइए और हमारी बात को ब्रिटिश सरकार तक रखिए, आप भी हमारे साथ जुड़िए। तो ये देखते हुए डॉक्टर सत्यपाल को और सैफुद्दीन को ब्रिटिश सरकार ने अरेस्ट कर लिया। अब इनकी रिहाई के लिए इतना ज्यादा आंदोलन पंजाब में हुआ कि भाई आपने इनको कैसे पकड़ा, क्योंकि मैंने आपको बताया कि जनता का जुड़ाव ज्यादा है, तो अगर आप डायरेक्टली ऐसे किसी नेता को अरेस्ट कर लोगे तो जनता जाहिर सी बात है उसका जो है उसमें जो रोष की मात्रा है वो बढ़ जाएगी। अब यहां पर 13 अप्रैल को इस मीटिंग का एक एजेंडा यह भी बनाया गया कि भाई रॉलेट एक्ट का तो विरोध करेंगे ही करेंगे, प्लस ये जो हमारे जो नेता हैं, हमारे प्रिय नेता, इनको जो अरेस्ट कर लिया है तो इनकी रिहाई का भी अनुरोध करा जाएगा। तो चाहे पुरुष हो चाहे महिला हो, यहां पे बच्चे, सबकी भीड़ इकट्ठा होती है। और यहां पर ये क्या करते हैं, एक ब्रिगेडियर हैं ये जनरल डायर, ठीक है, इन्होंने क्या करा, अब जैसे ये है जलियांवाला बाग, उस उस दौरान की बात कर रहा हूं 1919 में, तो यहां पर आने जाने का जो मार्ग है ना वो एक ही है। यहां पर इन्होंने जनरल डायर ने अपने सैनिकों को इस मार्ग पर खड़ा कर दिया और पूरी तरीके से इस मार्ग को अवरुद्ध कर दिया। अवरुद्ध करने के बाद जो यहां पर जनता प्रोटेस्ट कर रही थी, जो शांति से अपना हड़ताल कर रही थी, उस पे अंधाधुंध गोलियां चलाई। इन्होंने नहीं देखा स्त्री को, पुरुष को, बच्चों को, बूढ़ों को, सब पे अंधाधुंध गोलियां चलाई। और ये भारत के इतिहास में सबसे ज्यादा शर्मनाक एक बोला जाएगा कि नरसंहार ब्रिटिश सरकार ने करा, ठीक है। तो इसी को हम लोग बोलते हैं कि जलियांवाला बाग हत्याकांड या जलियांवाला बाग नरसंहार। अब देखिए इस नरसंहार के प्रति प्रतिक्रिया क्या हुई। अब देखिए मैंने यहां पर आपको बताया था कि यहां पे गांधी जी को भी आमंत्रण दिया गया था। तो जैसे ही ब्रिटिश सरकार को पता चलेगा ना कि गांधी जी भी उस आंदोलन में आ रहे हैं, तो जैसे पंजाब का एरिया है, यहां पर दिल्ली है, तो जैसे ही गांधी जी दिल्ली में आएंगे ना तो दिल्ली में इनको अरेस्ट कर लिया जाता है, ऐसा बोला था। उस समय वो पलवल का एरिया नहीं, हरियाणा का एरिया था, पलवल का एरिया। तो पलवल के एरिया में गांधी जी को अरेस्ट करके वापस बंबई, यानी कि जो आज का मुंबई है, वापस कहां ले गए, बंबई में ले गए, ठीक है। तो गांधी जी को भी गिरफ्तार करा गया। तो वहां की जनता और भी ज्यादा जो है उन उसके में ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध जो था वो रोष उत्पन्न हुआ। तो गांधी जी इस आंदोलन तक पहुंच नहीं पाए थे। अब देखिए जब ये इतना बड़ा नरसंहार हो गया, इतना बड़ा काला दिन हो गया, उसमें भारत की प्रतिक्रिया क्या रही आप सबको पता है। ये भारत की तरफ से नोबेल पुरस्कार विजेता डॉक्टर रवींद्रनाथ टैगोर, इन्होंने इनको नाइटहुड की उपाधि मिली थी तो इन्होंने इस उपाधि का त्याग कर दिया, ठीक है। महात्मा गांधी को केसर कैसर-ए-हिंद की उपाधि मिली थी तो उन्होंने इस उपाधि का त्याग कर दिया। तो ऐसे ही कई लोगों ने, एक डॉक्टर शंकरन नाय-, नायर थे, डॉक्टर शंकरन नायर, ठीक है, तो इन्होंने वायसराय की जो कार्यकारिणी परिषद होती है उससे इस्तीफा दे दिया, ठीक है। भारत में और तीव्रता से जो ब्रिटिश सरकार के प्रति आंदोलन था वो बढ़ा। यही वो दौर है 1919। अब ये देखिए, यही वो दौर है जब हमारे युवा क्रांतिकारी भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु, चंद्रशेखर आजाद, इन सब की एंट्री होगी भारत के राष्ट्रीय आंदोलनों में। और जलियांवाला बाग से तीनों ही क्रांतिकारी जो थे वो बहुत ज्यादा प्रभावित थे, बहुत ज्यादा गुस्सा उनके अंदर भरा था ब्रिटिश सरकार को लेके कि ये कैसे एक इंसान जो था वो इंसानियत को भूल के एक मानवता को शर्मसार करने वाली घटना ऐसा कोई कर सकता है, ठीक है। अब देखिए ये सारी चीजें जो हो रही थी ना, तो ब्रिटिश यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर अब जितना रोष बढ़ता जा रहा है तो उस रोष को शांत कराने के लिए ब्रिटिश कुछ ना कुछ कदम तो उठाएंगे ही। तो ब्रिटिश सरकार ने डिसाइड करा कि भाई हम एक कमीशन बना देते हैं और ये कमीशन क्या करेगा, इस पूरे क्रियाकलाप की जांच करेगा। उसको बोला गया हंटर कमीशन। अब इस हंटर जो कमीशन था, जो हंटर कमेटी थी, ये इसने इस पूरे, अ, मामले की जांच करी और इसमें ये पाया, इन्होंने देखिए स्टेटमेंट क्या दिया, ठीक है, इन्होंने स्टेटमेंट ये दिया कि भाई जिस समय ये घटना करी गई, जनरल डायर ने जिस समय गोली चलाने के आदेश दिए, उस दौरान क्या हो रहा था कि अमृतसर में इतनी ज्यादा जलियांवाला बाग में जो भीड़ थी वो अनियंत्रित हो गई थी। इन्होंने वर्ड यूज करा कि जो भीड़ है वो क्या है, वो अनियंत्रित हो गई है। तो अनियंत्रित भीड़ को संभालना, ठीक है, संभालने के लिए जो जनरल डायर ने कदम उठाया है वो एकदम उचित था। वो कदम क्या है, एकदम उचित है। परंतु जो डायर ने जिस मात्रा में अपने बल का प्रयोग करा, जिस मात्रा में बल का प्रयोग करा वो अत्यधिक था। इनको इतना नहीं करना चाहिए था, ठीक है, इतनी गोली नहीं बरसानी चाहिए थी। तो ये देखिए दोगलेपन की जो लिमिट होती है वो हंटर कमीशन ने यहां पर दिखाई कि एक तो इतना बड़ा नरसंहार है ना, हजारों की तादाद में वहां पर लोगों ने अपनी जान गंवाई, निहत्थे लोगों ने, बेकसूर लोगों ने, और उस पर से इस कमेटी ने, इस कमीशन ने रिपोर्ट क्या करा कि ये अनियंत्रित भीड़ को कंट्रोल करने के लिए ऐसा कदम उठाना पड़ा है, परंतु ये बहुत ज्यादा इन्होंने बल का प्रयोग करा है, इस वजह से जो डायर थे, जनरल डायर थे, उनको बर्खास्त कर दिया गया और बर्खास्त करके कहां पर, इंग्लैंड वापस भेज दिया गया। इतना ही नहीं, इंग्लैंड की, इंग्लैंड जब ये जनरल डायर वापस जाते हैं तो वहां की संसद जो है वो इनका सम्मान करती है। सम्मान में क्या है, इनको स्वॉर्ड ऑफ ऑनर दिया गया, ठीक है, स्वॉर्ड ऑफ ऑनर का जो पुरस्कार था उससे सम्मानित करा गया जनरल डायर को, ठीक है। तो ये ब्रिटिश की प्रक-, प्र-, प्रतिक्रिया रही। अब देखिए इसके अगेंस्ट में भारत की क्या प्रतिक्रिया रही। जैसे ब्रिटिश ने हंटर कमीशन बनाया, ठीक है। तो इसका जो रिपोर्ट आई, आपको मैंने बताया कि इसकी रिपोर्ट में आ, क्या इन्होंने पूरी तरीके से जो जनरल डायर था उसको दोषी नहीं करार दिया, उसको हालांकि बर्खास्त करके इंग्लैंड भेज दिया। तो इससे जो कांग्रेस थी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी, वो बिल्कुल सहमत नहीं थी। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने मदन मोहन मालवीय, जो मदन मोहन मालवीय जी थे, तो इनके अध्यक्ष, इनको अध्यक्ष बनाया और एक समिति बनाई, उसका नाम रखा कांग्रेस इंक्वायरी समिति, ठीक है, कांग्रेस इंक्वायरी समिति। तो इस समिति के अध्यक्ष कौन थे? मदन मोहन मालवीय। अब बाकी इसमें सदस्य थे मोतीलाल नेहरू, सी आर दास, है ना, एम आर जयकर और गांधी जी। तो इन लोगों को इसमें शामिल करा गया। इन समिति की जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने जो समिति बनाई थी, इन्होंने ब्रिटिश सरकार को और जनरल डायर को जो है वो दोषी करार दिया इस घटना का, परंतु उससे कुछ होना नहीं था। तो ब्रिटिश की केवल जो प्रतिक्रिया आई थी उसके अगेंस्ट में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने ये अपनी समिति का गठन करा और ये निर्णय दिया। अब देखिए, ये तो बात हो गई, इतिहास हो गया, सारी चीजें हैं, बट इससे क्या ब्रिटेन ने आज तक, बात है 1919 की, आज है 2022, क्या ब्रिटेन ने आज तक कभी भी इन इसका ऑफिशियल तौर पे, औपचारिक तौर पे भारत से क्षमा मांगने की कोशिश करी या कभी कुछ ऐसा कदम उठाया? तो इसका जवाब है नहीं। हालांकि बहुत सारे वहां के राजनेताओं ने, जैसे कि विंस्टन चर्चिल हैं, ठीक है, तो इन्होंने बोला कि ये जो नरसंहार था वो राक्षसी प्रवृत्ति का था। जो वहां की क्वीन एलिजाबेथ हैं, इन्होंने बोला कि ये विक्षुब्ध कर देने वाला है, बेहद मतलब जिसमें हृदय द्रवीभूत हो जाए। डेविड कैमरून जो प्रधानमंत्री हैं, उन्होंने बोला कि बेहद शर्मनाक है। यहां तक कि 2000, आप बात करें कि 2013 में 2013 में जो डेविड कैमरून थे वो इंडिया भी आए थे और इंडिया में आके वो जलियांवाला बाग जो स्थल है, जो स्मारक है, वहां पर गए और वहां पर जाके उन्होंने श्रद्धांजलि दी। परंतु एक औपचारिक तौर होती कि ब्रिटिश संसद एक ऐसा जिसको बोलते हैं कि क्षमा याचना का कोई पत्र तैयार करे, तो वैसा कुछ पत्र तैयार नहीं करा गया। यहां तक कि एक बार जो क्वीन एलिजाबेथ हैं वो भी इंडिया आई थी उन्नीस सौ संतानवे के टाइम पे, तो ये भी गई थी वहां पे जलियांवाला बाग हत्याकांड जहां पर हुआ था उस स्मारक पे गई थी। इन्होंने अपने जूते उतारे, जूते उतारने के बाद वहां पर दो तीन मिनट का मौन रखा, एक सम्मान दिया, परंतु फिर भी कोई औपचारिक तौर पर इनकी तरफ से कोई भी ऐसा नोटिस जारी नहीं हुआ कि ब्रिटेन जो था वो भारत से इस पूरे नरसंहार के लिए माफी मांगता। ठीक है, तो ये जो टॉपिक था ये आज की चर्चा का विषय था। देखिए, इसमें एक चीज जानने वाली है, ये पेपर में आपसे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से Prelims में पूछा जा सकता है कि जलियांवाला बाग जो राष्ट्रीय स्मारक संशोधन विधेयक है, ये 2019 में इसको फिर से इसमें संशोधन करा गया था। अगर इसके ओरिजिनल विधेयक की बात करें तो सबसे पहले जो था ये उन्नीस सौ में आया था। अब आप बोलेंगे ये जो विधेयक है ऐसा एक राष्ट्रीय स्मारक विधेयक क्यों आ रहा है? तो जाहिर सी बात है कि जो जलियांवाला बाग है ना, इसको स्मारक के रूप में स्थापित करने के लिए इस पर्टिकुलर विधेयक को बनाया गया था, ठीक है। तो जब ये विधेयक बना था तो उस समय क्या है, उस समय अपना भारत जो है वो आजाद हो रहा है, तो उसमें जो हमारी इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी है, तो ये सर्वोपरि पार्टी है। तो हमेशा बोला गया है कि इस जो जलियांवाला बाग का राष्ट्रीय स्मारक है, इसके जो अध्यक्ष रहेंगे वो इंडियन नेशनल कांग्रेस के अध्यक्ष रहेंगे, तो वही इसके पदेन सभापति होंगे। परंतु 2019 में इस चीज को संशोधित कर दिया गया। अब यहां पर ऐसा ये कांग्रेस की पार्टी का, अब 2019 में इसको संशोधित करके ये कहा गया कि भाई इसमें जो इसके जो अध्यक्ष रहेंगे वो भारत के प्रधानमंत्री रहेंगे। भारत के प्रधानमंत्री के अलावा जो इसमें अन्य सदस्य चुने जाएंगे वो होंगे जो हमारा संस्कृति मंत्रालय है इसके मंत्री होंगे, प्लस इसके अलावा बात करी जाए लोकसभा में जो विपक्ष के नेता होंगे वो रखे जाएंगे, प्लस पंजाब जो राज्य है उसके सीएम, उसके गवर्नर, ये सब इसके सदस्य रहेंगे। तो ये जलियांवाला बाग राष्ट्रीय जो संशोधन विधेयक है वो ये है कि यानी कि इसको स्मारक के रूप में स्थापित करा जा सके, ठीक है। तो ये आज का लेक्चर था जलियांवाला बाग नरसंहार के ऊपर। मैं आपसे प्रार्थना करूंगा कि जो भी लोगों ने अपनी जान दी, जो भी लोग इसमें शहीद हुए, तो उनको अपनी भी विनम्र श्रद्धांजलि दीजिए। आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो बहुत बहुत, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज कमेंट करके बताइएगा। अगर आपका कोई प्रश्न हो तो वो भी कमेंट करके बताइएगा। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करिए, अपने मित्रों के साथ शेयर करिए, जो भी सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं उनके साथ शेयर करिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, ठीक है। एक महत्वपूर्ण सूचना आपको और देनी थी कि कल के द बिग पिक्चर में आपको बताया गया था कि जो भारत और अमेरिका के बीच में टू प्लस टू जो मंत्री स्तर का संवाद हो रहा है, उसमें जो भारतीय प्रतिनिधि मंडल है उसमें भारत की तरफ से भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और विदेश मंत्री जयशंकर हैं, ठीक है। कल वहां पर रक्षा मंत्री की जगह गृह मंत्री हो गया था, तो वो काट दीजिएगा। सही जो ऑप्शन है वो है भारतीय प्रति-, प्रतिनिधि मंडल की तरफ से इसका नेतृत्व किसने करा था, रक्षा मंत्री ने करा था, ओके। तो आज का सत्र यहीं पर समाप्त करते हैं। आप सभी लोग पढ़ाई करते रहिएगा, स्वस्थ रहिएगा। चलिए, धन्यवाद।